Hello guys, welcome back to another video. I hope you guys are doing absolutely fine. Today we are not going to unbox any product. आज हम लोग बिसक्स करेगे कि आप PC कैसे अपग्रेड कर सकते हो, क्या चीजे जो आपको ध्यान रखने हैं अगर आपको एक PC अपग्रेड करना है, या आपके existing parts है या existing CPU है जिसको आपको अपग्रेड करना है, तो क्या चीजे आपको पता होनी चाहिए, आपके CPU की, आपके motherboard की, आपके processor की, आपके प्रोसेसर की, चलिए वीडियो शुरू करते हैं. So guys, first of all you have to check your specifications of the existing motherboard, जो की आपका पुराना motherboard है, जिसको आपको upgrade करना है, उसको आपको specification देखना है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर window R प्रेस करना है, शॉट्टट की, या यहाँ पर जाके आप run भी लिख सकते हो, typing mistake, run लिख होगे, So यहाँ पर run का यह dial-up आजाएगा, और यहाँ पर आपको लिखना है, dxdiag, dxdiag, आप यह प्रेस करोगे, और enter करोगे, So यहाँ पर आपको आपके CPU का processor का graphic display, sound display, sound card, कौन सा sound card है, सब कुछ detail आपको यहाँ पर मिल जाएगा, So for example, यह मेरे PC के आपको बात करते तो मेरे PC का operating system है, यहाँ पर Windows 10 Pro 64 build, build version 18363, Okay, और PC का motherboard है, system manufacturer is gigabyte technology, Okay, और B85M D3H motherboard है, Okay, RGP का RAM है, और Pentium CPU लगा हुआ है, 3 gigaarts का, Okay, So basically, यह मेरे PC का motherboard का details है, और processor का details है, For example, अभी मुझे यह PC को मेरे upgrade करना है, So मुझे सबसे important चीज़ जो लगेगी, वो है मेरे PC का motherboard का number, Okay, So यहाँ पर आप देख सकते हो, B85M-D3H, It's my PC's motherboard number, Okay, So guys, जैसे मैंने आपको बताया कि, हमें system model बहुत important है, अगर PC आपको अपग्रेड करना है, So for example, यहाँ पर आप देख सकते हो, H, Sorry, B85M-D3H is my motherboard, So what I do here, I'll go to Google, And I'll search for my motherboard, Okay, It's a gigabyte, B, Sorry, What was that, 85M-D3H motherboard, Okay, So, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, Motherboard, Okay, So यहाँ पर मुझे, Official Link आचुका है, यहाँ पर सबसे पहला Link है, देखो, आप देख सकते हो, Gigabyte की और से, So मैं यह Link को ओपन करूँगा, B85M-D3H, Okay, So यहाँ पर मैंने इसका Link खुल दिया, तो मुझे सबसे important चीज़, यहाँ पर समझनी होगी, कि मुझे, अगर मेरे PC को अपड्रेड करना है, Okay, For example, मैंने आपको बता है, यहाँ पर मेरा processor है, Pentium CPU, Okay, 4th generation का Pentium CPU हैं यहाँ पर, For example, मुझे Pentium की जगा पर Core i3 या Core i5 4 जनरेशन का अपड्रेड करना है, Okay, So मैं कर सकता हो कि ने मुझे यहाँ पर देखना पड़ेगा, See, यहाँ पर लिखा हो आए गाई, Support 4th generation Intel Core Processor, Means Intel Core Processor के 4th generation के सारे CPUs इसमें सपोर्ट करेगे, For example, अभी मैंने यहाँ पर Pentium D मेरे सिस्टम में है, तो मैं Core i3 भी डाल सकता हो, Core i5 भी डाल सकता हो, Core i7 भी डाल सकता हो, Same way, मुझे RAM भी अपड्रेड करना है, तो मुझे यह देखना होगा, कि इसमें RAM का डीटेल्स क्या है, कौन सा RAM सपोर्ट करता है, और कितने स्लोट्स या स्लोट्स तो आपको Physically देखने भी पर पता चल जाएगे, कि चार स्लोट है इसमें, यह मधरबोर्ड में, ओके, सो हम यहाँ पर Specifications में जाएगे, ओके, सो आप यहाँ पर More Detail में देख सकते हो, देखो यहाँ पर दिया गया, Support, Intel Core i7 Processor, Core i5 Processor, Core i3 Processor, Pentium Processor, Celeron Processor, LG A1150 Package, ओके, सो बेसिकली, बहुत सिंपल फंडा है, अगर आपको PC, आपका प्रोसेसर अप्ग्रेड करना है, सबसे पहले चीज़ आपको यह देखनी है, कि आपका Motherboard वो सपोर्ट करता है, कि नहीं, अगर नहीं करता, तो आपको प्रोसेसर के साथ साथ, Motherboard भी चेंज करना पड़ेगा, और यहाँ पर दिया है, देखो, Support DDR3, 16 MHz, और 133 MHz, Memory Module, यह 1600 MHz का RAM भी सपोर्ट कर सकता है, यह 133 MHz का भी RAM सपोर्ट कर सकता है, अब 232 GB, मतलब यह 32 GB तक सपोर्ट कर सकता है, Motherboard, ओके, अभी मेरे सिस्टम में 8 GB RAM है, तो मैं इससे 32 GB तक Expand कर सकता हूँ, ओके, तो यह जो और एक चीज में क्लियर करना चाहोगा, यहां पे, किसी के कोई सिस्टम में, आपको यहां पे सिस्टम मौडल ब्लांक लिक के आता है, तो आपको क्या करना है, कि आपका, तो आपको model number find out करना है, और यहां पे आपको ब्लांक आ रहा है, क्योंकि जो Windows डे वो capture नहीं कर पा रहा है कि कौन सा motherboard आपके इसमें इस्टॉल्ड है वो figure out नहीं कर पा रहा है या बायॉस का issue है whatever the reason यहां पर आपको system model शो नहीं कर रहा है तो आपको क्या करना है आपको cabinet का ढखकन को ला है और physically check करना है यहां पर आप देख सकते हो आपको highlight करके दिख रहा है मैं आपको एक example की और बता रहो की example बता रहो की कहां पर लिखा होगा हमेशा PCI slot के यहां आजू बाजू लिखा होगा कि आपका motherboard का model number कौन सा है जैसे यहां पर लिखा है gigabyte h61ms ओके same way यह आपको example देता हूं मैं मेरे motherboard का okay just a second okay so आप यहां पर देख सकते हो see यहां पर लिखा है gigabyte b85m d3h okay so if your system is not showing the system model here you have to physically check on your motherboard की आपका model number कौन सा है so hope आपको यह point clear हुआ हो कि मैं क्या बताना चाहता हूँ okay so guys यहां पर मैं और एक चीज़ add-on करना चाहोगा कुछ motherboards में different generation के processors भी support करते जो की latest motherboard है अभी के जैसे यहां पर मैंने आपको एक example दिखा रहा हूँ h110m gigabyte का motherboard है यहां पर 7th generation plus 6th generation का intel का processor support करता है यानि कि अगर आपका processor 6th generation है तो आप उसे 7th generation में भी upgrade कर सकते हो for example आपका 6th generation का Pantium D है आपको वापस Pantium D upgrade करना है 7th generation में तो आप यह motherboard में कर सकते हो तो आपको यह चीज़ भी specifically देखना होगा आपका motherboard का model number डालके कि आपका जो motherboard है वो higher generation support करता है की नहीं अगर आपका PC install आपका CPU motherboard processor जो है वो पुरान है तो मैं definitely आपको रिकमेंड करूगा कि आप motherboard processor और RAM टोटली upgrade कर लो ना कि उसमें processor और RAM बढ़ाओ ठीक है तो उससे क्या होगा आपको optimization complete मिलेगा अगर आप same processor रफोगे motherboard change करोगे या RAM upgrade करोगे आपको ज्यादा difference नहीं मिलेगा तो अगर आपको upgrade करना है अगर आपका generation latest generation support करता है तो ठीक है no problem अगर आपका बहुत old version है जैसे i3 5th generation या 4th generation या उससे lower 3rd generation so मैं definitely आपको recommend करूगा कि आप सीधा jump करके 10th या 11th generation पे आप upgrade कर सकते हो ना कि उसमें ही नया motherboard डालो और same processor use करो so hope आपको ये video समझ में आया हो और informative लगा हो तो प्लीज इसे like करो, share करो और subscribe करो झाल आपको करो